Hello everyone, my name is Usman and welcome back to my channel. Today in this video we will discuss about that user secret.json. Guys, आज की इस वीडियो के अंदर हम user secret dot JSON के बारे में डिस्कस करेंगे। गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बता दूं कि ये मेरा इस प्लेलिस्ट का पार्ट 11 होने जा रहा है। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल Tutorials Teach को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि न्यू आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे और आप लोग अप टू डेट रह सकें। तो गाइज, प्रीवियस वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को बताया था ऐप सेटिंग्स डॉट जेसन के बारे में। ये डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन सोर्सेज थे जो कि आप अपनी एप्लीकेशन के हिसाब से इन डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन सोर्सेज के अंदर अपनी कॉन्फ़िगरेशन सेव कर सकते हैं एज ए की वैल्यू पेयर। तो इसके अंदर हम यूजर सीक्रेट के बारे में डिस्कस करते हैं और यूजर सीक्रेट को सबसे पहले हम क्रिएट कर लेते हैं। इसके ड्रॉबैक, इसके बेनिफिट, ये सब चीज़ें मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। तो आपने राइट क्लिक करना है प्रोजेक्ट के ऊपर अपने और यहाँ पे आके आपने मैनेज यूजर सीक्रेट के ऊपर क्लिक करना है। तो ये मैनेज यूजर सीक्रेट जब आपने जो ही इसके ऊपर क्लिक किया है तो एक सीक्रेट डॉट जेसन की एक फाइल हमें मिल गई है। आप इसके ऊपर देखें, जब मैंने इसके ऊपर होवर किया है तो इसका पाथ देखें आप, इसका पाथ क्या है। हम इसके ऊपर राइट क्लिक करते हैं और इसके पाथ के ऊपर चले जाते हैं। तो ये देखें इसका पाथ है, जो मेरे सिस्टम का नेम है, उस सिस्टम के नेम के अंदर फिर जाके आगे ये एक सीक्रेट आईडी है जिसकी बेस पे ये इसको यानी कि पिक कर रहा है। तो यानी कि ये मेरी प्रोजेक्ट की लोकेशन से बाहर पड़ी हुई है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये मेरा प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट के अंदर आपको कहीं भी ये नज़र नहीं आएगी, मगर ये जो है सीक्रेट डॉट जेसन है, प्रोजेक्ट इसको जब फाइंड करता है वो इसको जब आप इसके रेफरेंस पे जाएंगे, राइट क्लिक करें इसको और यहाँ पे एडिट प्रोजेक्ट फाइल, और यहाँ पे जब आपने क्रिएट की थी फाइल तो ये एक गुइड वैल्यू इधर सेव हो गई थी यूजर सीक्रेट आईडी के टैग के अंदर, GUID। अब ये वाली सेम आईडी और सीक्रेट डॉट जेसन की सेम आईडी ये मैच करती हैं। आपकी पर एप्लीकेशन के हिसाब से एक ही सीक्रेट डॉट जेसन होती है, ये सीक्रेट डॉट जेसन बनती है, मगर पर एप्लीकेशन के हिसाब से हो सकती है। मगर अगर आप इसको एक ही सीक्रेट डॉट जेसन को मल्टीपल प्रोजेक्ट्स के अंदर, मल्टीपल एप्लीकेशंस के अगर अंदर यूज करें तो आप कर सकते हैं। आप सिंपल ये इसका सिंपल ये जो इसकी आईडी है, ये आईडी आप अपनी एप्लीकेशन के अंदर दे दें और ये इसको पिक कर लेगा। वरना अगर आप अलग एप्लीकेशन के हिसाब से, हर एप्लीकेशन के हिसाब से अलग भी क्रिएट कर सकते हैं। तो इसका जो ड्रॉबैक वो ये है कि ये सिर्फ और सिर्फ लोकल डेवलपमेंट मशीन के लिए है। ये जब आप पब्लिश करते हैं तो आप देखें कि ऐप सेटिंग डॉट जेसन थी जो आपकी, वो आपकी यहाँ पे ओपनली पड़ी हुई थी प्रोजेक्ट की सोर्स की रिपोजिटरी के अंदर, मगर ये सीक्रेट डॉट जेसन जो है ये आपकी out of the project location पड़ी हुई है। तो जब आप पब्लिश करेंगे तो आपकी पब्लिश के दौरान ये सीक्रेट डॉट जेसन पब्लिश नहीं होगी।
तो इसके लिए इसके लिए हमें एक सर्विस प्रोवाइड की गई है, क्लाउड बेस्ड सर्विस है azure keyvault। उसके बारे में मैं आपको आगे चल के अपकमिंग वीडियोस के अंदर बताऊंगा, जब मैं डेवऑप्स के ऊपर एक सीरीज बनाऊंगा और वो बहुत जल्द रिलीज करने वाला हूं। तो उसके अंदर ये होगा कि आप, हमें एक क्लाउड की सर्विस है azure keyvault, जिसके अंदर हम अपनी as a key value pair सारी वैल्यू सेव कर सकते हैं और उसके अंदर वो एक बॉक्स प्रोवाइड किया गया, एक सर्विस प्रोवाइड की गई है क्लाउड बेस, ठीक है। उसके अंदर आप जितनी भी वैल्यूज होंगी आप एज ए इंक्रिप्शन के तौर पे वहां पे सेव कर सकते हैं, वो सारी इंक्रिप्टेड होती हैं और वो ज्यादा सिक्योर होती हैं। यहाँ पे ये आपकी जस्ट लोकल मशीन के लिए है। अगर आप लोकल डेवलपमेंट कर रहे हैं, आप कह रहे हैं app setting dot JSON, app setting आपकी प्रोडक्शन इन्वायरमेंट भी यहाँ पे फाइल पड़ी हुई है उसकी सोर्स के अंदर यहाँ पे, और आपका एवरी डेवलपमेंट डेवलपर इसको देख सकता है, एवरी एम्प्लॉय इसको देख सकता है, आपकी जो जो सिक्योर कॉन्फ़िगरेशंस हैं वो भी रीड कर सकते थे। मगर आप लोकल डेवलपमेंट के ऊपर ऐसा भी कर सकते हैं कि आप सीक्रेट डॉट जेसन बना दें और वो अलग पाथ पे होती है और उस पाथ का एक्सेस किसी को ना हो, तो वो आप यहाँ पे सेव कर सकते हैं जस्ट लोकल डेवलपमेंट पर्पज के लिए। और यहाँ पे, और उसके बाद अब हम इसको देखते हैं कि ये वर्क कैसे करती है। सबसे पहले आपने चेक कर लेना है, हमारी लॉन्च सेटिंग डॉट जेसन के अंदर आ जाना है। यहाँ पे देख लेना कि हमारा जो इन्वायरमेंट सेटअप है वो डेवलपमेंट है, ठीक है। डेवलपमेंट सेटअप है तो इसका मतलब है हमारी जो की है वो डेवलपमेंट से रीड होगी। और अगर हम इस इस की को सेम सीक्रेट डॉट जेसन के अंदर भी रख रख देते हैं, ठीक है, तो इसके अंदर भी जब हमने रख दी तो इसको जस्ट और जस्ट मैं चेंज कर देता हूं, सीक्रेट डॉट जेसन कर देता हूं। तो अब देखते हैं कि ये कहां से रीड होगी। इसको रन करते हैं प्रोजेक्ट को, तो ये देखें इसने सीक्रेट डॉट जेसन से वैल्यू रीड की है। हालांकि आपका डेवलपमेंट इन्वायरमेंट सेटअप था तो उसको डेवलपमेंट की रीड करनी चाहिए थी ऐप सेटिंग, मगर उसने सीक्रेट से रीड की है। तो मैंने प्रीवियस वीडियो के अंदर आप लोगों को ऑलरेडी बताया था कि ये जितनी भी लेटर कॉन्फ़िगरेशंस होंगी, ऐप सेटिंग डॉट जेसन के अंदर भी सेम की पड़ी है और इससे लेटर कॉन्फ़िगरेशन जो है यूजर सीक्रेट है। अगर सेम की लेटर कॉन्फ़िगरेशन के अंदर पड़ी होगी तो वो अर्ली कॉन्फ़िगरेशंस को ओवरराइड कर देगा। इसी तरह उसने यूजर सीक्रेट ने उसको ओवरराइड कर दिया है, तो इसलिए आपकी प्रीवियस कॉन्फ़िगरेशन जो है उसको इसने रीड नहीं किया। अब हम एक और एग्जांपल देखते हैं। हम लॉन्च सेटिंग डॉट जेसन के अंदर आते हैं, यहाँ पे मैं इन्वायरमेंट चेंज करता हूँ, इसका स्टेजिंग कर देता हूँ। जब स्टेजिंग इन्वायरमेंट किया है तो इसको चेक करते हैं ये स्टेजिंग इन्वायरमेंट में वर्क करता है कि नहीं। स्टेजिंग इन्वायरमेंट के अंदर स्टेजिंग की फाइल पे जाते हैं, सेम की पड़ी हुई है और सीक्रेट डॉट जेसन में भी पड़ी हुई है। अब चेक करते हैं कि ये ओवरराइड करता है कि नहीं करता, क्योंकि लेटर कॉन्फ़िगरेशन सीक्रेट डॉट जेसन के अंदर सेम की पड़ी हुई है। इसको स्टॉप करते हैं, इसको दोबारा रन करते हैं, ये इसने काम नहीं किया, इसने काम इस वजह से नहीं किया, मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि ये जस्ट और जस्ट आपकी डेवलपमेंट पर्पस के लिए है। अब इन्वायरमेंट आपका स्टेजिंग हो चुका था, इस वजह से ये स्टेजिंग इन्वायरमेंट में काम नहीं करेगी, ओवरराइड नहीं करेगी प्रीवियस जो अपनी प्रीवियस कॉन्फ़िगरेशन होगी। ये सिर्फ डेवलपमेंट के ऊपर, ये डेवलपमेंट पर्पस के लिए लोकल मशीन के ऊपर रन होती है। इस वजह से इन्वायरमेंट जब आपका डेवलपमेंट सेटअप होगा तो तब यूजर सीक्रेट काम करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। आपको इसकी मैं एक और एग्जांपल देता हूँ। वेब होस्ट की रिपोजिटरी की एक क्लास है जो कि मैं आपको गिटहब पे पड़ी हुई है, वो आपको अगर मैं दिखाऊं तो वहां पे अगर जाके हम देखें तो ये सिर्फ डेवलपमेंट पर्पस के लिए उन्होंने डिफाइन की हुई है। यहाँ पे आए अगर हम तो यहाँ पे ये करिए डिफॉल्ट बिल्डर, और इसके अंदर डिफॉल्ट बिल्डर के अंदर अगर हम आए तो यहाँ पे देखें सबसे पहले वो ऐप सेटिंग डॉट जेसन को ऐड करता है, नेक्स्ट वो आपका इन्वायरमेंट के हिसाब से ऐड करता है, और उसके बाद ये चेक लगा हुआ है इन्वायरमेंट इज डेवलपमेंट। अगर डेवलपमेंट इन्वायरमेंट होगा तो वो यूजर सीक्रेट ऐड करेगा, अदरवाइज वो यूजर सीक्रेट को ऐड नहीं करेगा। तो इसी वजह से हमारा इन्वायरमेंट था वो तो स्टेजिंग कर दिया था, इसी वजह से उसने ओवरराइड नहीं किया। उसके बाद आ जाता है environment variables के बारे में आ जाता है, नेक्स्ट इसको ओवरराइड करता है प्रीवियस कॉन्फ़िगरेशन, फिर उसके बाद add command line command line arguments. तो ये नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे हम environment variables और कमांड लाइन आर्गूमेंट्स को यूज करते हैं। तो मैं एक मतलब रिवाइज कर दूं कि हमारी जो यूजर सीक्रेट है, सबसे पहले ये है कि ये डेवलपमेंट पर्पस के लिए है, जस्ट लोकल मशीन के ऊपर होती है, और इसका पाथ जो होता है वो out of the project repository पड़ा होता है, इसलिए जब हम पब्लिश करते हैं तो ये पब्लिश के दौरान हमारी प्रोडक्शन पे नहीं जाती। तो इसके लिए माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से हमें एक एजूर क्लाउड सर्विस प्रोवाइड की गई है, azure keyvault, जिसके अंदर हम अगर हम डिप्लॉयमेंट करेंगे तो वहाँ पे हम azure keyvault का यूज़ करेंगे, वो बहुत सिक्योर है। उसके अंदर आपकी जितनी भी वैल्यूज़ होती हैं इंक्रिप्शन में पड़ी होती हैं, इंक्रिप्टेड पड़ी होती हैं। ऐप सेटिंग डॉट जेसन और यूज़र सीक्रेट के अंदर एक डिफरेंस ये भी है कि ऐप सेटिंग डॉट जेसन आपकी जो है वो ओपनली प्रोजेक्ट रिपोजिटरी के अंदर पड़ी होती है और डिफरेंट इन्वायरमेंट के हिसाब से सारी फाइल्स यहाँ पे मौजूद होती हैं। और जो ये कि यूज़र सीक्रेट जो सीक्रेट डॉट जेसन है वो आउट ऑफ द लोकेशन होती है प्रोजेक्ट की, और वो जो है उसकी जो एक सिंपल गुड जो एक क्रिएट होती है वो आपकी यहाँ पे प्रोजेक्ट के अंदर रेफरेंस के अंदर पड़ी होती है। और ये पर एप्लीकेशन के हिसाब से एक भी यूज़ कर सकते हैं आप, या डिफरेंट भी बना सकते हैं, मल्टीपल प्रोजेक्ट्स इसको, मल्टीपल एप्लीकेशन इसको सेम को भी यूज़ कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thanks for watching.